नमस्कार दोस्तों, क्षितिज द्विवेदी डिफरेंट वीडियोस के इस एपिसोड वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। मेरा नाम क्षितिज द्विवेदी है। आज आपको एक maintainance के बारे में बताने जा रहा हूँ। यदि आप लापरवाही कर गए उस maintainance के लिए तो आपके साथ बड़ी इंजरी हो सकती है, आपका पैर फ्रैक्चर हो सकता है। ये रिलेटेड है जो थर्ड रो में आपको jump seats मिलती हैं उनके maintainance से। तो वीडियो करते हैं स्टार्ट, और आज आपको इसके एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट के बारे में बताने जा रहा हूं जिससे आपकी बड़ी-बड़ी इंजरी होने से बच जाएगी। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट, लेट्स बिगिन। तो आज जब मैं ड्राइविंग कर रहा था गाड़ी, तो मेरे साथ एक सज्जन बैठे थे, वो आके थर्ड रो में बैठ गए थे। गाड़ी स्पीड में थी, अचानक से भट्ट से आवाज आई। मैंने उन सज्जन से पूछा क्या हो गया भैया? बोले मैं गिर पड़ा। वो क्यों गिरे थे? Because ये जो बोल्ट था, बोल्ट नट निकल गए थे और ये जो सीट थी ना वो ऐसे हो गई थी, मतलब गिर गई थी नीचे। तो बात कुछ ऐसी है कि ये वाली जो सीट्स होती हैं ये आपकी कुछ इस तरीके से मूव होती हैं, ऊपर नीचे होती है मूव। अब क्या हुआ, धीरे धीरे मूव होते होते ये वाला जो बोल्ट और नट है ना वो ढीले हो जाते हैं। जैसे जैसे ये ढीले होते हैं एक टाइम के बाद में ये जो बोल्ट और नट का सेट है वो निकल जाता है, तो ये यहाँ से अलग हो जाती है। तो वो यहाँ पे बैठे थे आराम से, इतने में अचानक से भट्ट से आवाज आई और भला ये लगा था, ये लगा था और ये सीट ना ऐसे एकदम हो गई, मतलब ये दोनों निकल गए थे, तो वो गिर पड़ा। फटाक से मैं गया सर्विस सेंटर, इसको टाइट वगैरह करवाया, तब जा करके लेके आया वापस गाड़ी। तो उनके पैर में आ गई मोच। तो मान लीजिए स्पीड में होती गाड़ी तो उनका पैर फ्रैक्चर हो सकता था, यहाँ पे इस जगह पे पैर फ्रैक्चर हो सकता था। अभी तो मोच ही बस आई। तो अगर आप ये लापरवाही करोगे ना तो हो सकता है आपको बड़ी इंजरी हो जाए। तो हमेशा गाड़ी के maintainance के दौरान ये वाले जो nut bolt है ना टाइट करवा देना, ताकि ये हादसा आपके साथ ना हो। तो आपको प्रॉपरली इनको maintainance में देखते रहना है कि कहीं ये लूज तो नहीं है, because हो सकता है अगर कोई बैठे यदि निकल जाए तो वो गिर सकता है। तो ये सावधानी आपको हमेशा बरतना है कि इन स्क्रू, इन नट, इन बोल्ट पे ध्यान देना है कि ये हमेशा अच्छी तरीके से टाइट रहें, लूज ना रहें, निकल ना जाए, अदरवाइज कोई ना कोई इंजरी हो जाएगी। तो एक जागरूकता का वीडियो था। Thanks for watching me so patiently and bye bye. And bye bye.